आपके बेंट दीए बेंट दो pack जाून आपना वहला दो जटाए decision तो आप Shrाइड जाग से एक सो यहां झीभिग होतocyक Krवा का आपक की आपके हैं यहां यहां वीडियो तो इससे पहले में इसhurुग में त्मी होलोक ऑपर तो इससे पहले मैं तीन बार इसी जुगा पर उतर चुका हूँ और उत्ता क्या कि हर बार टीम आ जाती हो पर से हैंड कहीं बसर में मारा जाता हूँ अब यह फॉर्ट थाइम है और देखते हैं इस बार में शर्वाइव कर पाता हूं के लिए अगें इस बार सेम चीज हुई है की टीम मेरे बाजु मैं उतरी है और तीन बार मेरी किसमत अच्छी नहीं रही लेकिन इस बार आई तिंक मेरी किसमत थोड़ी सी अच्छी है वो तक है कि जो गेंपले में मर जाता हूँ वह वाला में डिलीट करते हूँ और दूसरे स्टार्ट करते तो तो आपको वह गेमप्लेस देखने को नहीं मिलते है लेकिन इसके बावजित भी गाईस कई मैच ऐसे जाते है अगर आपको एक गेमप्ले निकालना है तो उसके लिए पांसे दस गेमप्ले में आपको मरना पड़ता है तब जाके आपका वह एक गेमप्ले निकलता है फस्ट अटेम्ट में बहुत मुश्किल होता है कभी-कभी तो फिलाल यहां पर यह वह गेमप्ले मिल्कुल लग रहा है कि अभी आगे जा सकता है यह वह मैच तो मिलको सबसे ट्राइ करनी पड़ी कि वह सामने अली जो बिल्डिंग है बिल्कुल यह वाला चाहसे मेरे पर अभी नेड आया है इस वाली बिल्डिंग को खाली करना बड़ेगा क्योंकि यह बंदे में पर बराबर नेड फेक रहे हैं और यह कितने में इतना भी नहीं मालू है क्योंकि बहुत जादा मुवमेंट नहीं हो रही है और बिल्डिंग में डिस्टेंस भी काफी सा रहा है तो दूर से पता ही नहीं चलता फुट से कि बंदे महां पर है कितने है अब वो जो आपको बिल्डिंगों पर चलते हुए दिख रहे है थोड़े बहुत वही दिख र खाली गुरू फिर मैं जल्दी से जो है दूसरी तरफ जा सकता हूं अब ही तो नहीं लग रहा है मेरे को कि बिना नेट कैसा हो पाएगा तो एक नेट में कहीं से जोगार करता हूं और एक नेट में त्रो करता हूं वह खिड़की वे एक बंदे में जो की चुपा हुआ था और जैसे ये वाला नेट जो एक दम सकस गया अब बस मौक आए कि मैं जल्दी से रश कर दूँ बट बिल्डिंग वाली ना मार दे मेरे को लेफ्ट वाले सो आब मैं जब ऊपर जाता हूं तो वह बंदा जो है गिसक गिसक के सबसे पहले तो मेरे बिलकुल लेफ्ट में चल करना था क्योंकि वहीं पर ही वह बंदे थे जिनको में मार रहा था इतनी देर से और यहीं एक नॉक चाहता था मैं ताकि मैं जो हिप चाप कर सको अला कि मुल्टिपल बंदे हो सकते हैं 1v4 है तो कुछ भी हो सकता है अब 1v4 में कभी कभी जाए है टोटली 1v4 नहीं लगता ताकि सारे के सारे चार बंदे हो और आप सरफ और सरफ अकेले हो इस लोग में ऐसा नहीं होता है तो यहां पर इसकी टीम पता नहीं कहां पर है लोग तो वैसे वीडियो में आगे बढ़ने से पिले एक चोटे सा ब्रेक लेक आपको एक मस्त सी वेबसाइट की बारे में बत अगर आप साही माइन करते हो तो आपको मिलता है इंस्टेंट रिवार्ड जिसको आप एजिली विड्रो कर सकते हो बाग की मिनिमम डिपोजिट 200 रुपीज का है लेकिन जब आप मेरा प्रोमो कोड इसको रोगे तो आपको मिलगा तरही 100% का कैश बोनस वो भी फ्री में औ और मेरे लिंक से जाओगे तो एक्स्ट्रा कैश रिवार्ड भी जीते होगे प्लस आईपेल भी आ रहा है और तो आपनी फेडरिट टीम को भी आप बीसी गेम पर जाके सबोर्ट कर सकते हो और प्रडिक्शन कर सकते हो और जीत सकते हो काफी ठेरो सारे यह नाम तो लिंक आ बंदे उनके नौक कर दें सो में ख्लोज आता हो थोड़ा विरो पता था मैं जितनी देर में डिस्टन्स क्लिर करूँ है तब तक वह रैव हो जाएंगे बागे के दो बंदे उनके उनको रैव कर देंगे तो यहां पर जाए उनके बिलकुल घुसना ही सईनी होगा सुमें करता हूं सबस्त पहले तो अब मेरे पास नेट्स मॉली भर भर के में लेकिता आया तो उठाने इसलिए कि मैं फैक सकूँ आपर बट सारे-सारे वेस्ट होना स्टार्ट हो जाते दो नेट्स मैंने वेस्ट कर दिया फिर अकरी मॉली बची थी और वह भी मैंने जए फैक इबा मैंने इस बंदे को knock ile किया अब उसका एक बंदा और है इस ने rap नहीं दिया था उसको मैंने finish कर दया और इसका teammate पंपर ही finish होजा जाता है I think उसको किंची और ने finish कर दया बीच्न से देख्रों कैसे कोडिने तरीकले सब एक बंदा नीचे से पुश कर रहा है दूसरा पीछे से जो है उसको पता था मागर वाव पर खड़ा हुआ तो पीछे से मेरे को मार देगा बट इनके साथ उल्टा हो गया अब बच इनके शायद दो बंदे और अभी कभी जो है एक बंद इनका रैव के लिए भी चला जाता है तो ऐसे में एक ही बंदा बचा रहे था कभी कभी सो मैं सबसे पेले तो पीछे वाली बिल्डी में एक मॉली फैंक देता हूँ दा कि उसक अब इनका एक मंदा बचावा यहां पर और यह भाइस आभी पीछे से नेड कुक करके हाथ में आ रहा था ताकि सीधर इसी जगा पर फैंक सके और मैं यहीं पर फिनिश हो जाता पता अगर वो सक्सेस अगर मैं पुछना करता उसके उसके उपर तो मैंने इसलिए पुछ कर को राइब मिल गया होगा तो उस एक आखरी बंदे से बचके रहना पड़ेगा मेरे को क्योंकि बंदे निकलते निये चुपके बैठ जाते है एकजिट प्वैंट पर उनको पता है निकलने वक्त तो यह आएगा गारी के पास ही तो यहाँ पर गारी का एक प्वाइंट मैं इदर वाले पर आ जाता हूँ और यहाँ पर मिरको शायद उस टीम का आखरी बंदा दिखा हो सकता है उसी टीम का बट क्या कह सकते है फिलाल उसकी गाड़ी मिरको आपे मिल जाते है बट में उसकी गाड़ी नहीं लेता हूँ तोड़ा दूर से जाके बग्गी बढ़ी जहां पर एक टीम ने फ्लेर चला रहे थी मेरी बग्गी सांट उनको आ गई होगी तो मैं यहाँ पर रुक के सबसे पहले मटका लगा लेता हूँ अभी इदर मैं देख रहा था कि यहार उपर बंदे कि इदर नीचे से ग्रोजा चली तो मैं समझ गया कि यह उपर वाले ब क्योंकि ग्रोजा मतलब वही उन्होंने अपने फ्लेर ड्रोप से लिए होगी ग्रोजा नीचे ही होंकि सारे के सारे बंदे बट जैसे मैं नीचे गया फिर मैं को पीछे से फाइरिंग की आवाज आती है यह शायद मैं पर फाइरिंग होती है अब है जब नीचे आ रहा तो मैं देखा यार नीचे तो कोई है ही नी फिर मैं पीछे देगा तो पीछे इपन्ते थे इंके और एक बंदर तक हलका सा मुवमेंट उसके दिख़ी दिखे थे में रुखो मैंने उसको तो नहीं लेकिन उसके एक टिबिट को फिनिश कर गया और इसके साथ फ्लेयर ड्रोप वाली जो ही एटीमे गाई इनको फिनिश कर दे मैंने बट मेरे को एक चीज अमझी नहीं जब मैं यहां पर जब फस्ट टाइम बगी लेकर आया था तब इनको मेरे पुश करना चाहिए था बट तब उपर से कोई पर मुवमेंट नहीं तो मेर पर जो कि अधा तब दे कोई भी आप मैं आता हो इस जगह पर यह पर इस जगह पर इस जगह पर यह बट इन्टेंस पाइट वाली जगह यह पर यह पर तीनी बिल्डिंग से यह पर तो मैनेज गरता है तोड़ा सा अब जिस बंदी को मैंने नौक किया था ना गाइस उस बंदी को शायद कोई दूसरी तीम आप पर अलरडी रहती है वो से फिनिश कर देती है अब मेरे को यह ची समरी नहीं आई सो मैं पीछे रहता हूं फिलाल तो क्योंकि मैं मुल्टिपल टीम्स थी वाँ दो टीम थी शाय तो थोड़ा सा और उपर मेरे को एक बंदा मिलता है और मैंने से फिनिश टाल दिया अब शायद यह है क्योंकि डिरेक्टी फिनिश हुआ है तो इसकी सारी टीम है फिनिश हो गई है जैसे मैंने का था दो टीम है थी आपस में लड़ जगड के मर गई और मेरा जो नौक था जब निकला तो मेरे को उपर से फाइरिंग आती है और यहीं पर थोड़ी देर पहले आकर मैं फाइट कर रहा था अब यह भाज सब जोतिना दूर से फाइरिंग करने में पर अब मेरी बार है तो इसकी बास में बगगी थी मैंने सोचए यार इसकी बगगी के एकिप्टेम चटका दूगा में वह बंदा में निकल लेता है तो मेरे को हलका सा दिखता है वो बट मेरे खुद जाना है तो मैं फुद जोन में निकल देता हूँ इसके पीचे पीचे मैं इसवचार बग्गी का पीचे करता हूँ तो मैं ट्राय काता हूँ थोड़ा सा फायर को जो फॉलो करने का जितर जितर से फायरिंग आ रही थी तो मैं थोड़ा कंफीज होगा है कि यह जाओ तो मैंने हाइड चूस करी मैं सीधा ऊपर चला जाता हूँ क्योंकि वस जगह से मैं को बाकी के नीची वाले बंदे भी दिख जाते है और उपर जो फायरिंग कर रहा वह तो दिखी जाता सेगंड ताइम उस बंदे को वापस देखता हूँ वापस मैंने से उद्वर लिट किया संभी ने आ रहा है बच कैसे राई यह बंदा और यह दिखो यह बिल्कुल भी सेफ निया यह जगह एक तो लकडी किया है अब यहां मेरे बाजो पे एक मंदिर साय है जहां पे लोग उतरते हैं तो उस जगा पे उस जगा पे मेरे से फायरिंग हो रही है अदलग और मैं फिलाल सामने भीजी हूँ अब इसकी बारी है गाईस अब मेरे को एक पल के लिए बंदा दिखा था लेकिन बहुत ज़्यादा दूर था फिर वह बंगी लेकर थोड़ा आगया जाता है उसके बाद गाईस जो पत्थरवाजी स्टार्ट होती है यहां पे उदर से वह बंदा जो है एकदम नेड़ पे इदर से मैंने जितने इड़ थे में पर सारे स्वाहिम कर देऊ आपर क्योंकि वह बंदा ना बंगी लेकिए क्लोज आया था मेरे थोड़ा का कि जोन में उसको भी जाना था बट इतने नेड़ फेक है मेरा एक भी निलगा लेकिन उसका इग्जाक्ट इस कुटिया के अंद सेक्शन में बागी बिलते हैं गाइस नेक्स्ट वीडियो में तो तो गए टीक एर और गुडबाए